हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने आने वाले exam की तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों DSSSB ने कई भर्तियों की exam date घोषित कर दी है, कई प्रकार की भर्तियां हैं। यदि आप इस अपडेट के बारे में, यदि आप इन, इस इंफॉर्मेशन को देखना चाहते हैं official notice के साथ, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों यदि आपने अभी तक knowledge tv desi taau यूट्यूब चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो आप SCRIBE कर लीजिएगा कोई, क्योंकि यहाँ पर आपको हर समय सही समय पर सही इंफॉर्मेशन दी जाती है। तो SCRIBE करना बिल्कुल फ्री होता है, वीडियो को LIKE जरूर करना है। तो दोस्तों देख लेते हैं DSSSB की तरफ से क्या अपडेट आई है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आज का ये नोटिस है, official notice आपका, और ऑनलाइन exam होगा। क्या है? ऑनलाइन exam है। कई प्रकार की भर्तियां हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग मत कर लेना। अनेक प्रकार की पोस्ट थी दोस्तों, अनेक प्रकार का इसमें exam है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों उन और जो exam date है दोस्तों वो है 19 तारीख, 20 तारीख, 22 तारीख और 23 तारीख अप्रैल महीने की। 19 अप्रैल, 20 अप्रैल, 22 अप्रैल, 23 अप्रैल, ठीक है। तो 19 तारीख को, 19 अप्रैल को exam है आपका junior stenographer English, junior stenographer English और स्टोर कीपर का। और Delhi tourism and transportation development corporation limited में भर्ती निकली थी, जूनियर स्टेनो और स्टोर कीपर। उसके बाद में दोस्तों 20 तारीख को आपका exam है, यहाँ पे देखिए फायर ऑपरेटर का, फायर ऑपरेटर मेल कैंडिडेट की भर्ती थी। पोस्ट कोड आप यहाँ पे देखेंगे दिल्ली फायर सर्विस में भर्ती निकली थी, तो इसका भी exam है 20 तारीख को। उसके बाद में दोस्तों 22 अप्रैल को आपका exam है स्टोर कीपर का। दोस्तों क्या है? स्टोर कीपर का exam है, और स्टोर कीपर और food safety officer. Advertisement post code आप जरूर देखिएगा, इसी के बेस पे आपको पता चलेगा कि आपने कौन सा फार्म भर रखा है। और दोस्तों यदि आप आगे भी सही समय पर सही इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहते हैं तो SCRIBE जरूर कर लेना। उसके बाद में दोस्तों आपका फूड सेफ्टी ऑफिसर हो गया, जूनियर स्टेनोग्राफर, जूनियर स्टेनोग्राफर का भी exam है दोस्तों आपका 23 तारीख का, ठीक है। और junior stenographer and junior telephone operator का आपका exam है 23 तारीख का, 23 अप्रैल का। पोस्ट कोड आप यहाँ पे दोस्तों आराम से देख लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आपका exam है वेटरनरी लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर का, वेटरनरी लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर का exam है आपका, एडवर्टाइजमेंट एक स्लैश दो हजार बीस और पोस्ट कोड है चार स्लैश दो हजार बीस। तो दोस्तों आपके DSSSB ने नोटिस जारी कर दिए हैं exam के। यदि आपने इन भर्तियों के लिए बार बार मेरे पास COMMENT आ रहे थे कि सर exam कब होगा, DSSSB का exam date कब आएगी, तो फाइनली आज आपके नोटिस आ गए हैं। और मैंने बता ही दिया है, अलग से बताने की जरूरत नहीं है। आप अपनी तैयारी करते रहिए दोस्तों। और DSSSB की मैं थोड़ा सा बेस्ट मानता हूं अपने हरियाणा से, क्योंकि हरियाणा में कोई भी कोई भी किसी भी तरीके का पैटर्न या कोई शेड्यूल नहीं है, लेकिन DSSSB का सही शेड्यूल है और वहां पे गवर्नमेंट का और उच्च न्यायालय का भी प्रेशर इन पे पड़ता रहता है, इसलिए प्रोसेस सही चलता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।